सबको प्रणाम। मेरा नाम है Dr.R.B.Dhawan. लगभग 35 वर्ष से ज्योतिष की प्रैक्टिस कर रहा हूँ, लेकिन पिछले काफ़ी समय से, लगभग 10-12 वर्ष से मैं नक्षत्रों पर काम कर रहा हूँ। ज्योतिष में एक बड़ी ही गहन विद्या है नक्षत्र, मेरा ऐसा मानना है। और नक्षत्रों से जो फलादेश किया जाता था सभी प्रकार से, चाहे वो राष्ट्रीय भविष्यवाणियां हों या व्यक्तिगत किसी की कुंडली का फलादेश हो, वो नक्षत्रों के आधार पर ही होता था। ये वैदिक काल में इसके प्रमाण भी मिलते हैं, रामायण में भी इसकी चर्चा है, महाभारत के समय में भी इसकी चर्चा मिलती है। और वो ये होता था कि कौन सा ग्रह किस नक्षत्र में आपके जन्म कुंडली में जन्म के समय था, वो आपको क्या फल देगा जीवन भर और अपनी दशा या अंतर्दशा में, क्योंकि महादशा, विंशोत्तरी महादशा या अंतर्दशाएं भी नक्षत्र पर ही आधारित हैं। आपके जन्म के नक्षत्र के अनुसार ही आपकी महादशा की गणना भी की जाती है, अंतर्दशा भी गणना, गणना भी की जाती है। तो आज जो ज्योतिष है, आज जो पारंपरिक ज्योतिष जिसका प्रयोग किया जाता है, उसमें वैदिक कालीन ये पद्धति तो ले ली गई है कि गणना महादशा या अंतर्दशा की नक्षत्र के अनुसार ही होती है, लेकिन ये नहीं प्रेडिक्शन की जाती कि कौन सा ग्रह किस नक्षत्र में क्या फल देने वाला है। तो आज का वीडियो स्पेशल है, यूनिक है आज का वीडियो ज्योतिष सीखने वालों के लिए या ज्योतिष के विद्यार्थी या ज्योतिष के जिज्ञासु सभी के लिए ये वीडियो बड़ा विशेष है। इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा। आज हम चर्चा करेंगे रोहिणी नक्षत्र में सभी ग्रहों का फल बताएंगे। रोहिणी नक्षत्र में सूर्य से लेकर केतु तक कौन सा ग्रह किस चरण में क्या फल देता है आपकी जन्म कुंडली के अनुसार, और फिर उस पर दृष्टियां कौन-कौन से ग्रह की क्या-क्या फल देने वाली होती हैं, ये भी आज के वीडियो में मैं बताऊंगा। रोहिणी नक्षत्र में अगर सूर्य की स्थिति हो तो यहाँ पर प्रथम चरण यानी पहले चरण में अगर सूर्य हो तो ये जातक को बहुत ही बुद्धिमान, व्यवहार कुशल बनाता है। वेशभूषा के प्रति वो जातक या जातिका, बालक हो या बालिका हो, बहुत ज़्यादा सतर्क होते हैं। अपनी वेशभूषा का बड़ा ध्यान रखते हैं, यानी फटा पुराना जरा सा भी हो तो उनको बिल्कुल पसंद नहीं आता।
ज़्यादा सतर्क रहते हैं अपनी वेशभूषा के प्रति, ये कह सकते हैं। और जातक को पशुपालन या पशु से संबंधित कोई कार्य अगर वो करे तो उसमें भी बहुत लाभ होता है। अब सूर्य की स्थिति अगर रोहिणी नक्षत्र के दूसरे चरण में हो तो यहाँ पर उस जातक को सूर्य क्या देता है? सूर्य व्यक्तित्व में आकर्षण देता है। उसका व्यक्तित्व या रंग रूप, चेहरा, आकृति वो आकर्षक होती है। और ये जातक तेल से संबंधित कोई अगर बिजनेस करता है या कोई कार्य करता है या उससे जुड़ जाता है तो बहुत लाभ उसको जीवन में प्राप्त हो सकता है। अब तीसरा चरण, रोहिणी नक्षत्र के तीसरे चरण में अगर सूर्य की स्थिति हो तो यहाँ सूर्य जातक को समाज सेवी बनाता है और यशस्वी भी बनाता है। हालांकि उसे आर्थिक अभाव थोड़ा बहुत बना रहता है। चौथे चरण में सूर्य की स्थिति हो अगर रोहिणी नक्षत्र में, तो यहाँ पर सूर्य जातक को शासकीय सेवा में ले जाने वाला होता है, मतलब सरकारी नौकरी के चांसेस बन जाते हैं और यात्राएं भी उसको ज़्यादा करनी पड़ती हैं, चाहे वो नौकरी के कारण हो या किसी भी कारण से हो, यात्राएं ज़्यादा करनी पड़ती हैं। ऐसे सूर्य पर जो कि रोहिणी नक्षत्र में है, इस पर चंद्रमा की अगर दृष्टि हो तो वो क्या परिवर्तन कर देता है चंद्रमा इस सूर्य के फल में। ऐसे में जातक को जल से संबंधित कार्य से ये जोड़ देता है, बहुत लाभ भी होता है उसको। और इस सूर्य पर अगर मंगल की दृष्टि हो तो धनवान बनाने वाली दृष्टि होती है, यशस्वी बनाती है। ये जातक सेना या पुलिस या किसी सिक्योरिटी सर्विस से जुड़ करके सम्मान प्राप्त करने वाला होता है। अगर बुध की दृष्टि हो ऐसे सूर्य पर तो परिवार में और समाज में उसको प्रतिष्ठा बहुत प्राप्त होती है। बृहस्पति की दृष्टि इस सूर्य पर जातक को परिवार और समाज इन दोनों में प्रमुख बनाने वाली होती है। सामाजिक मान सम्मान में उसकी वृद्धि होती है, यश की प्राप्ति होती है और सत्ता पक्ष से अगर वो जुड़ा हुआ हो तो अत्यंत मान सम्मान और लाभ उसको प्राप्त होता है। शुक्र की दृष्टि अगर ऐसे सूर्य पर हो तो शुक्र की दृष्टि के कारण से ये जातक व्यक्तिगत आकर्षण वाला होता है, आकर्षित करने वाला भी होता है, आकर्षण आकर्षण इसके व्यक्तित्व में होता है, इसकी ओर दूसरे भी आकर्षित होते हैं, ये कहा गया है। इसके जितने भी मित्र होते हैं उतने ही उसके शत्रु भी होती हैं, शत्रुओं की संख्या भी उतनी ही होती है जितनी कि मित्रों की संख्या होती है। अब शनि की दृष्टि अगर ऐसे सूर्य पर हो जो कि रोहिणी नक्षत्र में है, तो ये शनि की दृष्टि जातक को आर्थिक अभाव का संकेत भी देती है, हेल्थ के मामले में भी ठीक नहीं मानी गई और स्वास्थ्य संबंधी भी खतरे होते हैं, दिक्कत होती हैं। अब रोहिणी नक्षत्र में अगर चंद्रमा की स्थिति हो पहले चरण में, तो ये चंद्रमा उस जातक को अपनी दशा या अंतर्दशा में मिष्ट भाषी बनाता है, मीठा बोलने वाला, और व्यवहार उसका स्नेहशील होता है, अच्छा व्यवहार और धनवान भी वो जातक होता है। दूसरे चरण में अगर चंद्रमा की स्थिति हो तो ये जातक संगीत में रुचि रखने वाला होता है और या फिर किसी और कला में भी उसकी रुचि हो सकती है। कई प्रकार की कलाएं हैं, संगीत है, नृत्य है, पेंटिंग है, अनेकों प्रकार की कलाएं आज के समय में हैं। किसी भी कला में उसको इंटरेस्ट होता है। और, और रोहिणी नक्षत्र के दूसरे चरण में चंद्रमा की स्थिति उसको आवास परिवर्तन भी करवाने वाली होती है। और रोहिणी नक्षत्र के दूसरे चरण में अगर चंद्रमा की स्थिति है तो जातक को शिक्षा में, बाल्यावस्था में अगर ये दशा आ जाती है चंद्रमा की, तो शिक्षा में परेशानी भी होती है और आवास में परिवर्तन का संकेत भी यहाँ पर मिलता है। तीसरा चरण, अगर चंद्रमा की स्थिति रोहिणी नक्षत्र के तीसरे चरण में हो तो यहाँ चंद्रमा सुंदर और स्मार्ट बनाता है उस जातक को। विपरीत लिंग वालों का सानिध्य मिलता है उसको, यानी विपरीत लिंग वाले उसकी तरफ आकर्षित भी होते हैं। ये जातक बुद्धिमान होता है, आकर्षक व्यक्तित्व वाला होता है और ज्यादा लड़ाई झगड़े से दूर रहने वाला होता है। चंद्रमा की स्थिति अगर चौथे चरण में हो रोहिणी नक्षत्र के, तो ये चंद्रमा अपनी दशा में जातक को सत्यनिष्ठ बनाता है। रत्न से संबंधित व्यवसाय भी वो कर सकता है या ज्वेलरी से संबंधित कार्य भी उसका हो सकता है और उस कार्य में विशेषज्ञता होती है और सफलता भी उसको मिलती है। अब रोहिणी नक्षत्र में ये जो चंद्रमा है, इस पर अगर सूर्य की दृष्टि हो तो ये कृषि कार्य से लाभान्वित हो सकता है। कृषि से संबंधित कई कार्य हो सकते हैं, उसके उपकरण का कार्य भी हो सकता है और भी अनाज के कार्य हो सकते हैं। ये जातक धनवान होता है और गुप्त विद्याओं में भी रुचि लेने वाला होता है। और मंगल की दृष्टि ऐसे चंद्रमा पर हो तो सत्यवादी होता है, झूठ का सहारा नहीं लेने वाला होता, आदर प्राप्त करने वाला होता है और विपरीत लिंग वालों के प्रति आकर्षण का अनुभव करता है।
बुध की दृष्टि अगर ऐसे चंद्रमा पर हो तो ये जातक अत्यंत बुद्धिमान भी होता है, जीवन में सफल भी होता है, सफलता प्राप्त करने वाला भी होता है। बृहस्पति की दृष्टि अगर ऐसे चंद्रमा पर हो तो इसके फल क्या होते हैं कि ये जातक धार्मिक प्रवृत्ति वाला होता है, उत्तरदायित्वों की पूर्ति करने वाला होता है, बड़ा ध्यान होता है, उसकी जिम्मेदारियां क्या हैं इसका उसको। शुक्र की दृष्टि हो ऐसे चंद्रमा पर जो कि रोहिणी नक्षत्र में हो तो ये जातक भौतिक सुखों को पर्याप्त मात्रा में प्राप्त करने वाला होता है। शनि की दृष्टि अगर ऐसे चंद्रमा पर हो जो कि रोहिणी नक्षत्र में है तो जातक को माता के स्नेह से वंचित करने वाला प्रभाव होता है शनि का, और पिता से भी उसको कोई विशेष अटैचमेंट या विशेष लाभ नहीं होता। अब रोहिणी नक्षत्र में मंगल की स्थिति हो पहले चरण में तो जातक मधुर भाषी होता है और संगीत में भी उसको रुचि होती है, संगीत या किसी और संगीत जैसी कला में भी रुचि हो सकती है। दूसरे चरण में अगर मंगल की स्थिति हो तो ये जातक प्रतिरक्षा सेवाओं में भी जा सकता है। सूर्य के साथ मंगल की युति भी अगर है ऐसी स्थिति में तो ये स्थिति बड़ी प्रबल बन जाती है। अब तीसरा चरण, अगर तीसरे चरण में मंगल की स्थिति हो इस नक्षत्र के तो ये जातक को साहसी और विद्वान बनाने वाली होती है। चौथा चरण, चौथे चरण में रोहिणी नक्षत्र के चौथे चरण में अगर मंगल की स्थिति हो तो ये जातक धनवान भी होता है, सुरा सुंदरी का प्रेमी भी होता है, शौकीन होता है। अवैध मार्ग से धन की प्राप्ति भी इसको होती है या उनमें संलग्न भी होता है ऐसे कार्य में। अब इस रोहिणी नक्षत्र में मंगल हो और उस पर सूर्य की दृष्टि हो तो ये जातक पर्वतीय क्षेत्रों में घूमना फिरना ज्यादा पसंद करता है और अपने लाइफ पार्टनर से इसकी ज्यादा अटैचमेंट नहीं होती। चंद्रमा की दृष्टि अगर ऐसे मंगल पर हो तो ये जातक विपरीत लिंग का सुख प्रदान करने वाली होती है। बुध की दृष्टि ये जातक धार्मिक शास्त्रों का ज्ञान प्राप्त करने वाला होता है, ज्ञाता भी होता है, अध्ययन करने वाला भी होता है, धनवान भी होता है, हालांकि कलह प्रिय भी होता है। बृहस्पति की दृष्टि अगर ऐसे मंगल पर हो तो जातक को संगीत या संगीत जैसी अनेक कलाओं में से किसी कला में वो विशेषज्ञ होता है और सहृदय यानी कोमल हृदय वाला परोपकारी होता है। अब शुक्र की दृष्टि अगर ऐसे मंगल पर हो तो प्रसिद्ध राजनेता बनने का ये योग बन जाता है। प्रयास करने पर ही वो राजनेता बन सकता है, अगर उसकी इच्छा ना हो तो कैसे बन सकता है। शनि की दृष्टि, अब शनि की दृष्टि के फल भी अच्छे बताए गए हैं ऐसे मंगल पर। इस दृष्टि के होने के कारण से ये जातक विद्वान भी होता है और अपने क्षेत्र में प्रमुख पद पर भी आसीन होता है। रोहिणी नक्षत्र में अगर बुध की स्थिति हो और पहले चरण में हो तो जातक चतुर होता है, धनवान भी होता है, जीवन साथी उसका सुशील होता है, सुसंस्कृत होता है। रोहिणी नक्षत्र में बुध की स्थिति दूसरे चरण में हो तो ये जातक शास्त्रों का ज्ञाता होता है, शास्त्रों का ज्ञाता विद्वान होता है, प्रसिद्ध भी होता है और उसके विवाह से पहले कुछ संबंध भी विपरीत लिंग से होते हैं। तीसरे चरण में अगर बुध की स्थिति हो रोहिणी नक्षत्र के तो ये जातक दृढ़ स्वभाव वाला होता है, मजबूत इरादे वाला होता है और कामुक प्रवृत्ति वाला भी होता है। चौथे चरण में अगर बुध की स्थिति हो तो ये संबंधियों से लाभ का योग बनाती है। रोहिणी नक्षत्र में बुध की स्थिति और उस पर शेष ग्रहों की दृष्टि का फल क्या होता है? सूर्य की दृष्टि अगर हो तो स्वास्थ्य के लिए ये शुभ नहीं मानी गई, गड़बड़ होती है स्वास्थ्य में। ये जातक पैसे से भी कुछ अभावग्रस्त परंतु परोपकारी भी होता है। मंगल की दृष्टि हो तो इससे जातक सत्ता पक्ष से लाभ प्राप्त करने वाला होता है। बृहस्पति की दृष्टि होने से ये जातक बुद्धिमान होता है और धनवान भी होता है, पैसा भी इसके पास अच्छा होता है और सत्ता पक्ष से भी उसको लाभ होता है। नेतृत्व के गुण भी इसमें खूब होते हैं। शुक्र की दृष्टि होने से ये कामुक प्रवृत्ति ज्यादा होती है इसमें, और शनि की दृष्टि अगर हो तो ये जातक को परिवार से मानसिक पीड़ा देने वाली होती है। मानसिक पीड़ा परिवार से प्राप्त होती है, उसको सामाजिक पीड़ा नहीं प्राप्त होती। रोहिणी नक्षत्र में अब बृहस्पति की स्थिति हो और पहले चरण में हो बृहस्पति की स्थिति, तो ये बृहस्पति जातक को सत्यनिष्ठ बनाता है और दर्शन शास्त्र में गहरी रुचि होती है उसको, गहरी रुचि दर्शन शास्त्र में रखने वाला होता है। ऐसा जातक हमेशा अच्छे लोगों की संगति में रहना पसंद करता है और उसका जीवन भी पूरी तरह से सुखी होता है। अच्छा उसका जीवन साथी होता है, सुयोग्य उसकी संतान होती है।
ये जातक नेतृत्व करने के गुणों से युक्त होता है और प्रशासन या संगठन में कुशल होता है, यशस्वी भी होता है। अब रोहिणी नक्षत्र के दूसरे चरण में अगर बृहस्पति की स्थिति हो तो यहाँ बृहस्पति धार्मिक प्रवृत्ति वाला बनाती है। माता पिता की सेवा करने वाला होता है और सद्गुणी सत्यनिष्ठ वो इंसान होता है। दो संबंधों का योग भी ये स्थिति बनाती है। ऐसे जातक को सांस से संबंधित कोई परेशानी हो सकती है, अस्थमा जैसा कोई प्रभाव उसको हो सकता है जीवन में। ऐसे में उसको घुटन वाले वातावरण से दूर रहना चाहिए जो कि अस्थमा की परेशानी को और बढ़ा सकता है। बृहस्पति की स्थिति अगर रोहिणी नक्षत्र के तीसरे चरण में हो तो यहाँ जातक को कुछ विपरीत फल मिलते हैं। विपरीत फल में ये खास है कि उसको काम वासना की पूर्ति में ऊंच नीच का भेद नहीं करता वो। काम लालसा उसमें ज़्यादा होती है।
यहाँ चौथ
अब चौथे चरण में बृहस्पति की स्थिति हो रोहिणी नक्षत्र के तो अनेक यात्राओं का योग बनता है। बत्तीस वर्ष की आयु तक जीवन ज़्यादा संघर्ष वाला होता है उसका और आर्थिक समस्याएँ भी होती हैं। तनावों से युक्त भय भी होता है उसको। इसके बावजूद भी वो अच्छे दिल वाला इंसान होता है, सहायता करने वाला भी होता है।
और होता है और
जीवन में संपूर्ण सफलता, हर कार्य में सफलता भी प्राप्त करने वाला होता है। अब रोहिणी नक्षत्र में बृहस्पति पर सभी ग्रहों की दृष्टि का प्रभाव क्या होगा?
सूर्य सूर्य
की दृष्टि अगर ऐसे बृहस्पति पर हो जो कि रोहिणी नक्षत्र में है तो ये जातक सेना से संबंधित होता है। सेना या किसी सिक्योरिटी सर्विस, पुलिस, इस प्रकार की सर्विस में वो जातक हो सकता है। और ये सूर्य की दृष्टि इस प्रकार के संकेत बताती है।
और।
चंद्रमा की दृष्टि अगर हो ऐसे बृहस्पति पर तो ये सत्यनिष्ठ बनाने वाली होती है। भरपूर सहृदय वाला वो जातक होता है, परोपकारी बनाती है जातक को ये। मंगल की दृष्टि उसको परिवार का पूर्ण सुख प्रदान करने वाली होती है और जीवन साथी, लाइफ पार्टनर अच्छा होता है, संतान उसकी अच्छी होती है, सत्ता पक्ष से भी, सत्ता पक्ष से भी उसको लाभ प्राप्त होता है। बुध की दृष्टि अगर ऐसे बृहस्पति पर हो तो जातक का व्यक्तित्व आकर्षक होता है और राजनीति में वो सफलता प्राप्त करने वाला होता है। शुक्र की दृष्टि के कारण से ये जातक धनवान भी होता है और सौभाग्यशाली भी होता है।
और दूसरे जो निर्धन लोग हैं उनकी मदद करने वाला भी होता है। शनि की दृष्टि अगर ऐसे बृहस्पति पर हो तो ये जातक भी धनवान भी होता है, यश प्राप्त करने वाला भी होता है और और ये शनि उस जातक को राजयोग वाला फल भी प्रदान करते हैं। अब रोहिणी नक्षत्र में अगर शुक्र ग्रह की स्थिति, रोहिणी नक्षत्र के पहले चरण में अगर शुक्र की स्थिति हो तो ये स्थिति शुक्र की जातक को धनवान भी बनाती है। भौतिक पदार्थों से सुख भी उसको प्राप्त होता है, सभी प्रकार की सुख और सुविधाओं से पूर्ण उसका जीवन होता है। हालाँकि 35 वर्ष की आयु की अवस्था तक उसे पारिवारिक कलह का सामना भी किसी हद तक करना पड़ता है। समय के साथ साथ स्थिति में सुधार होता चला जाता है। दूसरे चरण में शुक्र की स्थिति, रोहिणी के दूसरे चरण में अगर शुक्र की स्थिति हो तो ये शुक्र जातक को अनेक प्रकार की कलाओं में रुचि वाला होता है। अनेक प्रकार की कलाओं में उसको रुचि होती है, चाहे वो लेखन की कला हो, गायन की कला हो, अभिनय की कला हो, इस प्रकार से कोई कला होती है जिसमें उसको इंटरेस्ट होता है। पारिवारिक जीवन उसका सुखी होता है। तीसरा चरण, अगर तीसरे चरण में शुक्र ग्रह की स्थिति और रोहिणी नक्षत्र के, तो यहाँ काम वासना की वृद्धि करने वाला ये शुक्र माना गया है। फल ये होता है कि उसे बाद में तरह तरह के शोषण का शिकार इस कारण से भी होना पड़ सकता है। गुप्त रोग किसी प्रकार के होने की भी आशंका उसको रहती है। चौथा चरण, शुक्र की स्थिति रोहिणी के चौथे चरण में अगर हो तो ये जातक को बेहद सुंदर जीवन साथी, स्मार्ट जीवन साथी मिलता है ऐसे में। और चौथे चरण में शुक्र की स्थिति के कारण से उसकी आर्थिक स्थिति भी बड़ी अच्छी होती है, मजबूत होती है। अब रोहिणी नक्षत्र में शुक्र पर दूसरे ग्रहों की दृष्टि का प्रभाव क्या होगा? सूर्य की दृष्टि अगर हो तो ये जातक महिलाओं से लाभ प्राप्त करने वाला होता है और और ये सूर्य की दृष्टि वैवाहिक जीवन में भी थोड़ा बहुत अशांति की ओर संकेत देती है। चंद्रमा की दृष्टि अगर हो तो ये जातक को मृदुभाषी बनाती है, परिवार में श्रेष्ठ बनाती है। हालाँकि काम वासना भी उसमें थोड़ी ज्यादा होती है। ऐसे शुक्र पर अगर मंगल की दृष्टि हो तो जातक को क्रूर दिल वाला बनाती है, क्रूर हृदय वाला बनाती है और उसका जीवन भी पैसे के कारण से भी थोड़ा कमजोर रहता है, अभावग्रस्त रहता है। जब उसको पैसे की जरूरत होती है तो कठिनाई होती है।
बुध की दृष्टि अगर हो ऐसे शुक्र पर तो व्यक्तित्व आकर्षक होता है उसका, स्वभाव भी उसका शांति प्रिय होता है। बृहस्पति की दृष्टि होने से ऐसे शुक्र पर सुख और सुविधाओं से युक्त कहा गया है। शनि की दृष्टि उसको स्वास्थ्य खराब करने वाली होती है और जीवन भी धन के कारण से कुछ परेशानी वाला होता है। अब रोहिणी नक्षत्र में शनि की स्थिति, शनि की स्थिति अगर पहले चरण में हो तो धार्मिक प्रवृत्ति वाला बनाती है इस जातक को, जीवन सुखी होता है, सुखपूर्ण उसका जीवन व्यतीत होता है और उसमें थोड़ा बहुत जुआरीपन की प्रवृत्ति भी हो सकती है। दूसरा चरण, अगर दूसरे चरण में शनि की स्थिति हो रोहिणी नक्षत्र के, तो यहाँ पर शनि जातक को पशुपालन या पशु से संबंधित किसी भी कार्य से लाभ प्राप्त करवा सकता है। तीसरा चरण, अगर शनि की स्थिति रोहिणी के तीसरे चरण में हो तो ये शनि शुभ फल देने वाला कहा गया है। ये जातक अत्यंत बुद्धिमान भी होता है और मृदुभाषी, मीठा बोलने वाला भी होता है। धार्मिक विषयों में उसको रुचि होती है, किसी विषय का शोध करता भी हो सकता है। चौथा चरण अगर हो रोहिणी नक्षत्र का जिसमें शनि हो तो ये जातक सत्ता पक्ष के लाभ प्राप्त करने वाला होता है, सत्ता पक्ष के नजदीक रहने वाला होता है और स्वयं भी राजनीति में जाकर के यश प्राप्त करने वाला भी हो सकता है। पशुपालन से भी उसको लाभ की संभावना होती है अगर उससे किसी प्रकार से वो जुड़ा हुआ हो तो। अब रोहिणी नक्षत्र में शनि ग्रह और उस पर ग्रहों की दृष्टि का प्रभाव क्या होगा? सूर्य की दृष्टि दरिद्रता प्रदान करने वाली कही गई है, जीवन को कष्टमय बनाती है, आर्थिक संकट होते रहते हैं उसको, ऐसा संकेत मिलता है।
चंद्रमा की दृष्टि चंद्रमा।
दृष्टि अगर ऐसे शनि पर हो तो ये शुभ फल देने वाली मानी गई है। जातक शरीर से भी बलवान होता है, धन से भी बलवान होता है, सत्ता पक्ष से मान सम्मान की प्राप्ति भी उसको होती है। मंगल की दृष्टि, मंगल की दृष्टि ऐसे शनि पर हो तो सामान्य रूप से वो धन उसके पास होता है, बहुत ज्यादा भी नहीं होता और बहुत कम भी नहीं होता, वो बोलने वाला होता है, वाचाल होता है, यानी ज्यादा बोलने वाला वो इंसान होता है। बुध की दृष्टि अगर ऐसे शनि पर हो तो काम पीड़ा उसको परेशान ज्यादा करती है, यानी कामुक ज्यादा होता है और ये जो स्थिति है बुध की, घोर वृद्धि करने वाली होती है कामुकता में।
पशु की तरह वो अपने विपरीत लिंग वाले के साथ व्यवहार करने वाला भी होता है। ऐसी स्थिति ये बनाता है बुध ग्रह शनि पर दृष्टि के कारण से। बृहस्पति की दृष्टि रोहिणी नक्षत्र में शनि पर अगर हो तो परोपकारी बनाती है, रोगियों की सेवा करने वाला वो इंसान होता है या फिर किसी ऐसे कार्य से जुड़ा हुआ भी हो सकता है। शुक्र की दृष्टि अगर ऐसे शनि पर हो तो ये जातक को रत्नों या ज्वेलरी इत्यादि से लाभ प्राप्त करवाने वाली होती है। और रतन या ज्वेलरी से संबंधित व्यापार करने वाला हो तो ज़्यादा उसको लाभ प्राप्त होता है। उसका कई महिलाओं से मित्रता भी होती है, जानकारी में भी होती हैं कई महिलाएँ, और ये जातक इन्हीं ग्रहों के प्रभाव से सुरा सुंदरी का शौकीन भी हो जाता है। अब रोहिणी नक्षत्र में अगर राहु की स्थिति हो, राहु की स्थिति पहले चरण में हो रोहिणी के, तो ये जातक को दुबले पतले छरहरे बदन वाला बनाती है, निर्भीक होता है वो जातक और वायु विकार से परेशान भी होता है। अपच की शिकायत भी उसको अक्सर रहती है, खाना पचने में मुश्किल होती है उसको। दूसरे चरण में, रोहिणी नक्षत्र के दूसरे चरण में अगर राहु की स्थिति हो तो अत्यंत शुभ फल देने वाली ये स्थिति होगी। ये जातक शक्ति से संपन्न भी होता है, साधारण रूप से विख्यात भी होता है, समाज में आदर प्राप्त करने वाला भी होता है। तीसरा चरण, तीसरे चरण में अगर राहु की स्थिति हो रोहिणी के, तो यहाँ पर राहु हमेशा विपरीत फल देने वाला ही होगा। और इस चरण में राहु हो तो ये जातक को धन से भी अभावग्रस्त बनाए रखता है। ये जल प्रदूषण से होने वाले रोगों के कारण से जल्दी परेशान हो जाता है। ऐसे रोग जो कि जल तत्व से संबंधित हों, इनसे इसको सावधानी रखने की ज़रूरत है। जल गहरे में ना तो स्नान ही करना चाहिए और इन्फेक्शन इसको जल से ज़्यादा जल्दी हो सकता है। इस मामले में इसको सावधानी की ज़रूरत होती है। अब चौथे चरण में अगर राहु की स्थिति हो रोहिणी नक्षत्र के, तो ये राहु जातक को काव्य प्रतिभा देने वाला होता है, कविताओं में प्रतिभावान बना सकता है अगर उसकी रुचि हो तो। चाहे वो आजकल के समय के अनुसार शिक्षा ग्रहण ना उसने प्राप्त भी की हो तो भी काव्य से उसको प्रसिद्धि मिल सकती है। ऐसा जातक यात्राओं के समय दुर्घटनाग्रस्त भी हो सकता है, ऐसा अंदेशा होता है, इसके प्रति उसको सावधानी की जरूरत होती है। अब रोहिणी नक्षत्र में केतु ग्रह की स्थिति और पहले चरण में अगर केतु ग्रह की स्थिति हो रोहिणी नक्षत्र के, तो ये स्थिति जीवन में परावलंबी बनाने वाली होती है। दूसरा चरण, अगर दूसरे चरण में, रोहिणी के दूसरे चरण में केतु ग्रह की स्थिति हो, केतु की महादशा या अंतर्दशा पड़ जाए बचपन में, तो ऐसी स्थिति में बाल्यावस्था में दृष्टि दोष यानी चश्मा वगैरह उसको लगने का अंदेशा होता है।
दूसरा
दृष्टि कमजोर हो सकती है, उसकी दृष्टि दोष की आशंका उसको होती है ऐसी स्थिति में। तीसरा चरण, यहाँ पर केतु तीसरे चरण में अगर रोहिणी नक्षत्र में हो तो अध्यापन के पेशे से जोड़ने वाला होता है। अध्यापन यानी किसी भी प्रकार से शिक्षा व्यवसाय से उसको जोड़ता है और उसका जो लाइफ पार्टनर है ज़्यादा खर्चीला होता है, ज़्यादा खर्च करने वाला होने के कारण से थोड़ी इसको इस मामले में भी परेशानी भी महसूस होती है। रोहिणी नक्षत्र के चौथे चरण में अगर केतु ग्रह की स्थिति हो तो इसके फल अच्छे बताए गए हैं।
चौथा
ये जातक शास्त्रों का अध्ययन करने वाला यानी किसी भी विषय का विशेषज्ञ होता है, किसी भी विद्या को उसने खूब पढ़ा होता है। रोहिणी नक्षत्र में अगर केतु की स्थिति चौथे चरण में हो तो ये जातक को अच्छा विद्वान बनाती है। विद्वान किसी भी विषय का हो सकता है, जो भी विषय में वो एक्सपर्ट होता है उसमें वो तार्किक भी होता है और अच्छा उसकी कमांड भी होती है। कभी-कभी ये जो केतु है उसको मंत्र विद्याओं में भी रुचि वाला बनाती है। मंत्र शास्त्र का भी वो जानकार हो सकता है, साथ-साथ अगर कोई दूसरा व्यवसाय करता है तो उसके साथ-साथ भी ऐसा हो सकता है। ये जातक पारंपरिक चिकित्सा शास्त्र को भी जानने वाला होता है या उसमें रुचि होती है उसकी या उसका प्रयोग करने वाला होता है।
ये जा
और चिकित्सा के क्षेत्र में अगर ये प्रवेश कर ले तो सफलता भी इसको खूब मिलती है। मान सम्मान की प्राप्ति भी चिकित्सा से, जैसे आयुर्वेदिक चिकित्सा है या कोई भी वैकल्पिक चिकित्सा है, उससे अगर वो जुड़े तो उसमें मान सम्मान, ख्याति, धन सब प्राप्त हो सकता है। तो ये था आज का वीडियो रोहिणी नक्षत्र में किस ग्रह की स्थिति क्या फल देगी।
तो दोस्तों।
फल देगी आपको आपके कुंडली के अनुसार जब उसकी दशा होगी महादशा या फिर उस ग्रह की अंतर्दशा होगी। जो ग्रह रोहिणी नक्षत्र में आपको बताया गया है, आप ध्यान दें अपनी कुंडली पर, अगर कुंडली में कोई रोहिणी नक्षत्र में ग्रह है तो उसका फल आपको यहाँ से देख लेना है और उस पर किसी ग्रह की दृष्टि है तो वो उस फल में परिवर्तन करने वाली भी होती है।
सम्मिलित हो जाता है दृष्टि का फल उसकी महादशा के साथ। दोस्तों, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो ज़रूर आप शेयर कर देना अपने मित्रों को जिनको ज्योतिष शास्त्र के किसी विषय में रुचि भी है। ऐसे मित्र, ऐसे जानकार को आप शेयर कर दीजिएगा। लाइक तो कर ही दीजिएगा, सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा अगर आप चैनल पर नए हैं तो। ऐसे ही जानकारी से परिपूर्ण वीडियो मैं इसी चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ और नक्षत्रों पर ही मैं ज़्यादा काम करता हूँ। नक्षत्र वैदिक कालीन हैं और नक्षत्रों से रिजल्ट भी बहुत अच्छे मिलते हैं।
करेंगे।
अब इसके बाद वाले वीडियो में चर्चा करेंगे मृगशिरा नक्षत्र में कौन से ग्रह की स्थिति हो तो क्या फल होता है। एक ज़रूरी बात और, अगर आप जन्म कुंडली दिखाना चाहते हैं, कुंडली कंसल्टेशन चाहते हैं तो ये पेड सर्विस है।
तो आई
मेरे किसी भी व्हाट्सएप नंबर पर आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं।
मेरे
व्हाट्सएप नंबर सामने डिस्प्ले भी हो रहा है और डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। फीस की पूछताछ आप पहले कर लीजिएगा क्योंकि ये पेड सर्विस है। ज्योतिष सीखना चाहते हैं तो ज्योतिष के कोर्स भी करवाते हैं, घर बैठे आप ऑनलाइन ज्योतिष के कोर्स भी कर सकते हैं। इन्हीं नंबरों पर आप उसके लिए भी पूछताछ कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं मृगशिरा नक्षत्र में ग्रहों की स्थिति का फल क्या होगा इसके साथ।
आज।
नमस्कार।